shree shivay namastubhyam. 12 दिसंबर को है भोमवती अमावस्या। भोमवती अमावस्या क्यों कहा गया है? देखिए, जब प्रदोष पड़ती है मंगलवार की तो उसे कहा जाता है भौम प्रदोष कहा जाता है, यानी मंगलवार की प्रदोष। उसी प्रकार इस बार पड़ी है मंगलवार की अमावस्या, यानी भोमवती अमावस्या। तो गुरुजी पंडित जी ने बहुत ही विशेष उपाय बताया जो आपको केवल केवल अमावस्या के दिन करना है और शाम के समय करना है। जी हाँ, चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। स्वागत है moditiofficial चैनल पर। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, ये वीडियो मैं सुबह इसलिए अपलोड कर रही हूँ क्योंकि जो उपाय है वो आपको करना है, शाम के समय करना है। तो सुबह सुनेंगे तो याद रहेगा आपको उपाय करना, तो शाम के समय इन उपाय को अवश्य कीजिएगा। पहला उपाय, यह उपाय है पितृदोष समाप्ति के लिए, या फिर अगर आपके पूर्वज कहीं इधर उधर भटक रहे हैं, या फिर घर के अंदर पितृदोष की समस्या है, या घर कलेश होता है, लड़ाई झगड़े होते हैं, या घर में कोई शुभ कार्य नहीं हो रहे, तो इस उपाय को करने से पितरों का आशीर्वाद तो हमें मिलेगा ही मिलेगा, साथ में हमें चौसठ योगिनी देवी देवताओं का आशीर्वाद भी मिलेगा और हमारी जो भी मनोकामना है वह मनोकामनाएं पूरी होगी। क्या करना है, देखिए, शाम के समय एक कटोरी में भरना है चावल अक्षत। जी हाँ, एक कटोरी में चावल भरे। इस उपाय को गुरुजी ने पहले की कथा में बहुत बार बताया है और अगर आप लोगों ने किया भी है तो एक बार और अवश्य करना, क्योंकि ये है मार्गशीर्ष महीने की कोई भोमवती अमावस्या। जी हाँ, तो एक कटोरी में चावल भरे, उसके ऊपर एक कपूर का टुकड़ा रख लीजिए, रख लिया, और इस कटोरी को आपको अपने ही घर के मुख्य द्वार पर, चाहो तो लेफ्ट साइड चाहो तो राइट साइड, जहां भी कोने में आप रख सकते हो वहां कोने में ढक करके रख दो, ढकना अवश्य, ठीक है। ये रात भर आपके घर के बाहर रखा रहेगा। ये कब किया है आपने? शाम के समय किया है, प्रदोष काल के समय भर के रख दीजिए। अब अगले दिन तेरह तारीख के दिन सुबह, तेरह तारीख के दिन सुबह उठकर सबसे पहले आपको क्या करना है, जो कपूर रखा है उस कपूर को प्रज्वलित करना। और कप, जब कपूर को प्रज्वलित करोगे तो साथ में चावल भी जल जाएंगे। जल जान दीजिएगा, ठंडा हो जान दीजिएगा। जब वह ठंडा हो जाए फिर उसके पश्चात आप हाथ जोड़ के प्रार्थना करें, क्योंकि क्या होता है अमावस्या के एक दिन बाद आती है पड़वा, तो वहाँ उस दिन माता भगवती देवी का दिन रहता है, तो माँ भगवती देवी भी आपके सारे मनोरथ पूरे करती है। तो फिर जो जले हुए चावल रहेंगे वो आसपास जो भी पक्षी हो उनको डाल दीजिए, ठंडा कर दीजिए। बहुत ही विशेष उपाय जो केवल अमावस्या के दिन ही किया जाता है। दूसरा उपाय यह है मनोकामना पूर्ति उपाय। कोई भी मनोकामना हो अमावस्या के दिन शाम के समय इस उपाय को करके देखिएगा। एक लोटा जल लीजिएगा और उस जल के अंदर थोड़ी सी एक चुटकी काली तिल्ली डाल दीजिएगा, ठीक है।
और उस कलश को अमावस्या के दिन रात भर आपको अपने ही घर के मटके के पास उस कलश को भर के रखना है। रात भर वो कलश भरा हुआ रखा रहेगा आपके मटके के पास। अगले दिन सुबह उठकर स्नान करने के बाद आपको उस कलश के पास ही एक लंबी बाती का दक्षिण मुखी दीपक प्रज्वलित करना है। जी हाँ, वो भी घी का, लंबी बाती का। प्रज्वलित करने के बाद जब दीपक ठंडा हो जाए उसके बाद उस जल को अपनी मनोकामना बोलकर किसी भी पीपल के वृक्ष में जाकर समर्पित करके आ जाइए। यह उपाय केवल अमावस्या के दिन किया जाता है और बहुत ही खास और विशेष उपाय है। मौका मत गंवाना क्योंकि ये साल की अंतिम अमावस्या है। तीसरा उपाय, अगर आपके घर में कोई अधोगति में चला गया है, कुंवारी अवस्था में चला गया है या किसी की अकाल मृत्यु हो गई है और उसकी जो आत्मा इधर उधर भटक रही है या फिर आपको पितृ दोष लगा हुआ है, पितृ आपके प्रसन्न नहीं है, खुश नहीं है, तो केवल अमावस्या के दिन ये सात बिंदी वाला उपाय किया जाता है। आपको अमावस्या के दिन जब समय मिल जाए आप पीला चंदन घोल कर एक कटोरी में शिवालय पहुंच जाइए और केवल आपको सात जगह बिंदी लगा देना है। सात जगह कौन कौन सी? सबसे पहले जलाधारी में गणेश जी के स्थान पर एक, दूसरी कार्तिक भगवान के स्थान पर, तीसरी माँ अशोक सुंदरी के स्थान पर बीच में, चौथी जहाँ शिवलिंग रखी रहती है वहां पर, पांचवी शिवलिंग के ऊपर पांच, और ये पांच जगह लगाने के बाद छठा जहाँ ऊपर जलाधारी बंधी रहती है। अगर किसी शिवालय में जलाधारी नहीं मिले तो फिर क्या करो, शिवलिंग के ऊपर ही महादेव की पांचों कन्याओं का नाम लेकर बिंदी लगा सकते हैं। अब बच गई एक बिंदी, उस सातवीं बिंदी को आपको नंदीश्वर के दोनों सिंगों पर लगा देना है। बस इतना सा उपाय करना है। इस उपाय को अमावस्या के दिन आप किसी भी समय कर सकते हो। तो गुरुजी पंडित द्वारा बताया कोई विशेष उपाय, इन उपाय को गुरुजी ने पहले की कथाओं में बताया है, वो मैंने आपको बताने की कोशिश की है। वीडियो पसंद आए तो और लोगों तक जरूर शेयर कीजिएगा। shree shivay namastubhyam, हर हर महादेव।